हेलो दोस्तों, वेलकम टो दिस वीडियो आज की इस वीडियो में हम क्लास टेंथ का चैप्टर आउटकम्स ओफ डेमोक्रेसी देखने जा रहे हैं सबसे पहले समझते हैं वाट इस डेमोक्रेसी ये एक फॉर्म आफ गवर्मेंट है जिसके रूलर्स को कॉमन पीपल इलेक्ट करते हैं ये वर्ड डेमोक्रेसी एक ग्रीक वर्ड डेमोस और क्रेटिया से मिलकर बना है जिसका मतलब होता है पावर आफ पीपल तो आखिर डेमोक्रेसी बैटर क्यों है ये इक्विलिटी को प्रमोट करता है इंडिविजुल्स की डिगनीटी को बढ़ाता है डेमोक्रेसी में अधर फॉर्म्स और गवर्मेंट से डिसीजन लेने में ज़्यादा टाइम लगता है पर आखिर में जो रिजल्ट निकल कर आता है वो सबके लिए फेबरेबल होता है कॉन्फिक्ट्स को रिजॉल्व करने का रास्ता बताता है बेसिक आउटकम्स और डेमोक्रेसी सबसे पहला गवर्मेंट अकाउंटेबल होना चाहिए सिटीजन्स को अपने लीडर्स को चुनने का हक होता है और वो डिसीजन मेकिंग में पार्ट भी लेते हैं क्योंकि गवर्मेंट सिटीजन्स द्वारा ही इलेक्टेड होती है तो लोगों को भी गवर्मेंट पर भरोसा रहता है एकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलप्मेंट एकोनॉमिका रेट आफ ग्रोथ डिक्टेटर्शिप रूल से ज़्यादा डेमोक्रेसी में होता है तो आईए देखते हैं पहले डिक्टेटर्शिप क्या होती है डिक्टेटर्शिप में हर नागरिक को सारे लॉज और रूल्स को फॉलो करना पड़ता है जो की एक परसन या पार्टी ने बनाए हो लोगों को डिसेगरी करना अलाउड नहीं रहता है पावर एक ही बंदे के हाथ में रहती है और वो किसी से पूछे भी नहीं कानून बना देता है पर एकोनॉमिक ग्रोथ के कुछ और भी फैक्टर्स होते हैं जैसे की कंट्री की पॉपुलेशन, लिट्रेसी रेट, लोकेशन, एंड फॉरें रिलेशन्स डैमोक्रेसी पॉलिटिकल इक्विलिटी पर बेजड होती है पर एकोनॉमिक के लिए केस सेम नहीं होता एकोनॉमि में अन इक्विलिटी बढ़ रही है क्या आपको पता है इंडिया में 80% of wealth 20% लोगों के पास है डैमोक्रेसी उसके सिटीजन्स को एक पीसफुल और हार्मोनियस लाइफ प्रोवाइट करता है बाए अकोमेडेटिंग वेरियस सोशल ग्रुप्स एंड माइनॉरिटीज डैमोक्रेसी दिन पर दिन सुधरती जा रही है और लोग हमेशा डैमोक्रेसी में और ज़्यादा बेनिफिट्स चाहते है तो दोस्तों इस शेप्टर से आपका टर्म 2 का सोशल साइंस का कोर्स खतम हो गया है मैंने सारे वीडियोज एनिमेटेट फ़र्म में आपके लिए बना दिये हैं तो आप प्लीज उन्हें जाकर देखिए और अगला वीडियो है मैप वर्क का जो आपको क्लास 10 सोशल साइंस टर्म 2 एक्जाम में पूछे जाएंगे मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई